हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज खेले गए Sri Lanka Vs South Africa के फर्स्ट ओडीआई match में दोस्तों श्रीलंका काफ़ी अच्छा खेली दोस्तों, और आज का दिन श्रीलंका के नाम रहा। श्रीलंका ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी का फैसला किया। श्रीलंका ने काफ़ी अच्छा खेला, पहले बल्लेबाजी करते हुए उन्होंने 50 ओवर में 9 विकेट खोकर 300 रन बनाए, जो कि ओडीआई के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्कोर माना जाता है, जिसके अंदर अविस्का फर्नांडो ने 115 गेंदों पर 118 रन बनाए और असलंका ने बासठ गेंदों पर बहत्तर रन बनाए। दोस्तों, साउथ अफ्रीका की बॉलिंग की बात करें तो उनकी एवरेज बॉलिंग रही, ना ज़्यादा अच्छी रही ना ज़्यादा बुरी रही, हालांकि वो पिटते ही नजर आए। साउथ अफ्रीका की तरफ से महाराज ने 30 रन देकर 2 विकेट लिए और रबाडा ने छियासठ रन देकर 2 विकेट लिए। दोस्तों, इस प्रकार श्रीलंका ने पहले बल्लेबाजी करते हुए साउथ अफ्रीका के सामने जीत के लिए 301 रनों का अच्छा खासा स्कोर रख दिया, जो कि ओडीआई के हिसाब से काफ़ी अच्छा स्कोर माना जाता है, वो भी श्रीलंका की धरती पर। दोस्तों दोस्तों साउथ अफ्रीका की टीम जब 301 रनों का टारगेट लेकर पिच पर उतरी तो ये नहीं कह सकते वो ख़राब खेली, वो शुरू से इतना अच्छा खेल रही थी कि लास्ट तक ऐसा लग रहा था कि साउथ अफ्रीका बड़ी आराम से इस match को जीत लेगी, लेकिन जो लास्ट के ओवर थे उसमें साउथ अफ्रीका तेज़ी से खेलने में नाकामयाब रही और जिसकी वजह से जो श्रीलंका के बॉलर्स थे उन्होंने ज़्यादा रन नहीं बनने दिए और वो उनकी साउथ अफ्रीका की हार का कारण बने, क्योंकि विकेट्स उनके पास काफ़ी थी लेकिन जो रन रिक्वायरमेंट थी वो पूरी वो नहीं कर पाई साउथ अफ्रीका साउथ अफ्रीका के जो बल्लेबाज थे वो। ठीक है दोस्तों, साउथ अफ्रीका की टीम 50 ओवर में 6 विकेट खोकर दो सौ छियासी रन बनाने में कामयाब हो सकी, जिसके अंदर मरकरम ने 90 गेंदों पर छियानवे रन बनाए और वेंडर डुसेन ने उनसठ गेंदों पर उनसठ रन बनाए। और दोस्तों श्रीलंका की बॉलिंग की बात करें तो अकीला धनंजय ने पैंसठ रन देकर 2 विकेट लिए और प्रवीण जय विक्रमा ने सैंतालीस रन देकर 1 विकेट। इस प्रकार पहला ओडीआई match श्रीलंका ने 14 रनों से अपने नाम कर लिया, जो कि काफ़ी अच्छा है। काफ़ी टाइम बाद श्रीलंका ने बैटिंग और बॉलिंग में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है दोस्तों, वो भी साउथ अफ्रीका जैसी टीम के सामने। दोस्तों दोस्तों श्रीलंका की आज बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छी रही और साउथ अफ्रीका की भी ये नहीं कह सकते बैटिंग ख़राब थी बॉलिंग ख़राब थी, वो श्रीलंका से भी बेस्ट थी, लेकिन लास्ट के ओवरों की वजह से साउथ अफ्रीका ये match हार गई। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी आपको एक बात और बता देता हूँ, इससे पहले 3 ओडीआई की सीरीज़ में श्रीलंका ने 1-0 से बढ़त बना ली है दोस्तों। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, मैक्सिमम से मैक्सिमम हर जगह शेयर करें। कमेंट बॉक्स में श्रीलंका की बैटिंग और बॉलिंग के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कमेंट सेशन में लिख के बताएं। और दोस्तों ये सीरीज़ कौन जीतेगा ये भी हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं। और चैनल पर नए हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को क्लिक कर ले दोस्तों।
ताकि आपको ऐसी ही नोटिफिकेशंस मेरे चैनल की ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, काफ़ी मेहनत से ये वीडियोस बनाता हूँ। और धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।